और ये रहा मेरा मेहंदी का कलर, कितना खूबसूरत आया ना, कितना खूबसूरत रंग लगा, ये मेरी सास की मोहब्बत है।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। अच्छा, सितारा की सास की मोहब्बत मेहंदी के रंग में दिखाई दी है, जबकि हमने तो हर किसी को ऐसे मजाक करते हुए सुना है कि हस्बैंड की मोहब्बत है। चलो खैर, वो सब बोलने की वैसे बातें है, कोई ऐसा नहीं है कि खुदा की कुदरत ने या कोई इस्लाम ने या कोई धर्म ने ये चीज़ को कहा है, लेकिन हर एक के मुंह से मैंने ये सुनी हूँ कि मेहंदी का जो रंग आता है उसमें हस्बैंड की मोहब्बत को परखा जाता है। तो इसकी सास की मोहब्बत परखी जा रही है क्योंकि कलर ठीक से आया नहीं। गोंचू कितना प्यार करता है वो बोल नहीं सकती थी, तो सास की मोहब्बत है। चलो भाई, ड्रामे शुरू हो गए।
जल्दी जल्दी तो खैर मैं डेली उठ जाती हूँ, लेकिन बच्चों
मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। <laughs>
मस्त जोक मारी कि ये डेली जल्दी उठ जाती है। वाह भाई वाह, इसका जल्दी आप लोगों को पता है ना, शाम को चार पाँच बजे जल्दी उठ जाती है। बच्चों को स्कूल स्कूल ये भेजती है। पहले गोचू भेजता था, उसके बाद में फारूक आंटी भेजता था, उसके बाद में अम्मी आ गई। और ये जल्दी उठ जाती है और बच्चों को स्कूल भेजती है। मस्त जोक मारी की बातें सुन के ना बड़ी हंसी आई कि फाइनली मैं चौदह साल बाद दोबारा से दुल्हन बनने जा रही हूँ। वाह भाई, ये नहीं बताया किसके लिए दुल्हन बन रही हो, किसके लिए ये सब ड्रामा कर रही हो, ये भी बता देती, क्योंकि लोगों को ना तुम्हारे दुल्हन बनने से ज़्यादा किसके लिए दुल्हन बन रही हो ना उस बात में इंटरेस्ट है, तो वो बात भी बता देती। ये क्या आधी अधूरी बात बताती हो और दफा हो जाती हो मनुष्य। ये जो इतने ड्रामे कर रही है ना कि हाँ, ब्राइडल शूट है तो कभी मायो शूट है, कभी क्या है कभी क्या है, ये सारा कुछ है ना इसका ड्रामा है। और लोगों ने इसके ऊपर रिव्यू तो कल इतने अच्छे अच्छे दिए हैं, इतने अच्छे अच्छे के कमेंट पढ़ पढ़ के इतनी हंसी आ रही थी। बुढ़ी घोड़ी लाल लगाम को अब दुल्हन बनने की पड़ी है। जब दुल्हन बनी थी इसके बाद में इसने उसको मुंह नहीं लगाई गोचू को, इसकी उसकी आर बन बन के घूम रही थी, रखे समझ गए ना, वो बन बन के घूम रही थी। अब चौदह साल बाद इसको याद आया है कि साजिद नाम का एक गोचू है जो इसका हस्बैंड है, तो ये उसके लिए दुल्हन बन रही है। खैर इतने ये बता दी कि ब्राइडल शूट है। अभी ये इसके पीछे ड्रामा तो आप लोगों को पता ही है, होता ही होता है। जो ये बताती है वो बात होती नहीं, जो ये बताती नहीं है वो बात होती है, जो ये दिखाती नहीं है। अच्छा, आप लोगों को मैं ये बताऊं कि जिस तरह से ये कैमरे पे हाथ रख रख के और ब्राइडल शूट करके और सेम टू सेम आ, किसी की कॉपी करके ब्राइड बनने की कोशिश कर रही है, सेम टू सेम उसके जैसी एक्टिंग करके, मतलब वो तो रियल करती है।
ये उसकी कॉपी करके उसके जैसी बनने की कोशिश कर रही है ताकि इसके मिलियन फॉलोअर्स हो जाए, इसको मिलियन लोग देखने लगे। तो भाई कॉपी कॉपी होती है, ओरिजिनल ओरिजिनल ही होती है। और अपने आसपास में, अपने देश में, तुम्हारे खुद के वहाँ पे कोई ऐसा नहीं है जिसको तुम अपनी आइडल बनाओ, उससे कॉपी करो। क्यों सबा के पीछे पड़ी रहती हो? तुम सोचती हो मैं उसके जैसी कॉपी करूँगी, सेम टू सेम उसके जैसा करके और लोगों को मैं अपने तरफ ले लूँगी। सबा के चैनल को गिराने की कोशिश कर रही हो, सबा की कॉपी करके सोच रही हो कि उतने बंदे तुमको देखे, तुमको प्यार करे। तो भाई उसने इज्जत कमाई है और तुमने खरीदी है। ये है तुम लोग दोनों में फ़र्क, ठीक है। और सबा की कॉपी तुम कभी भी नहीं कर सकती, तुम सबा के पैर की धूल तक के नहीं बन सकती, सात जन्म ले लो ना तो भी नहीं बन सकती। तो अपना कुछ करो ना, खुद का कुछ करो, सबा की कॉपी क्यों करती हो? हर एक टाइम पे तुम उसकी कॉपी करती हो। अब तुमने कैमरे पे हाथ रखना सीख गए, सेम टू सेम सबा के जैसा। तो तुम्हारे अंदर क्या टैलेंट है सिवाय झगड़े लगाने के, इसके उसके हस्बैंड के साथ में सो जाना, इसका उसका घर खराब करना, धमकियां भेजना, डराना, गाली गलोच करवाना, ये सब के अलावा तुम्हारे अंदर जो टैलेंट है वो भी तो दिखाओ। तुम्हारा टैलेंट तो तुम दिखा चुकी, जो जो मैंने अभी गिनाया है, और भी इससे ज़्यादा बहुत कुछ है। ये है तुम्हारे टैलेंट, तो अपना टैलेंट दिखाओ, सबा को कॉपी नहीं करो, कॉपी कैट। और अम्मा को हथियार बना के, अम्मा को कपड़े दिखा के और ये बता के कि मैं ये पहनने वाली हूँ, नीचे लहंगा आएगा, मैं कैसी लग रही हूँ, मैं कैसी लगूंगी। तो भाई अम्मा क्यों मना करेंगी, अम्मा की कॉपी हो ना तुम तो। और ये मैं नहीं कह रही, ये सारी दुनिया कह रही है। इतने सारे कमेंट के सितारा अपनी अम्मा पे गई है, इसीलिए तो सितारा को अम्मा नहीं रोकती। जो जो काम अम्मा ने की है वो सारे सितारा रिपीट कर रही है, क्योंकि वो है ना अम्मा को अपना आइडल समझती है। जो जो अभी अम्मा ने की है ना वो सारा कुछ रिपीट हो रहा है। जैसे कि मैंने मेरी पिछली वीडियो में भी बताया था ना कि अम्मा ने अफेयर को, प्यार को पाने के लिए क्या क्या नहीं किया। सेम टू सेम सितारा ने भी वही किया। जैसे अम्मा ने रिश्तेदारों को नहीं छोड़ा, वैसे सितारा ने भी नहीं छोड़ा। ये चल रही है। और अम्मा को दिखा के पब्लिक को ये जताना चाहती है कि मैं जो कर रही हूँ मैं बहुत अच्छा कर रही हूँ, अम्मा सपोर्ट कर रही है। तो भाई अम्मा तो तुम्हारे हर एक गंदे और घटिया काम में सपोर्ट करेंगी, क्योंकि अम्मा के लिए वो सब बातें बड़ी बातें नहीं हैं। अम्मा को ये सब बातें नॉर्मल लगती है। तुमने जो कहा था ना कि मैंने गुनाह होते हुए देखा है, तो बस हम समझ गए फिर कि अम्मा तुमको क्यों नहीं रोकती। अम्मा ने तुमको वो टाइम पे क्यों कहा था कि आ, किसी को बताना नहीं, इस बात को छुपा लेना। क्यों कहा था? क्योंकि वहाँ पे अम्मा थी ना, और तुम अम्मा की बेइज्जती कर रही थी ये बता के कि मैंने गुनाह करते देखा है, वो मेरा खून था। जबकि रुबीना के लिए तो ये नहीं कहेंगी कि वो मेरा खून था, वो तो तुम्हारे ख़ानदान की है नहीं, खून तो था नहीं, तुम इशारा उसकी तरफ दे रही थी, लेकिन रियल में अम्मा थी। और अगर किसी ने ये कहा है कि ये सलमा की तरफ इशारा दे रही थी, तो हमने पता लगाया भाई ये रुबीना की तरफ इशारा दे रही थी, लेकिन वहाँ पे थी अम्मा।
ये और एक चीज़ आपने नोट की इस सूट में देखिए मैं कितनी पतली लग रही हूँ, ऐसे बिल्कुल स्लिम लग रही हूँ ना ये।
जो जो हमारी प्यारी सबा इब्राहिम को फॉलो करते हैं, जो उसके हर एक वीडियो, हर एक चीज़ को देखते हैं, हर एक चीज़ को फॉलो कर रहे हैं, वो लोगों को पता है दो तीन दिन से सबा भी हाँ, अपने वेट को लेके थोड़ा सी बातें कर रही है और इसने भी वही शुरू कर दी। इसका मतलब समझ रहे हो ना, मतलब ये पूरी पूरी घुस जाती है सबा के वीडियोस में, और जो जो सबा बोलती है ना, फिर ये आके अपने वीडियो में कॉपी करने की कोशिश करती है, लेकिन इससे हो नहीं पाता, क्योंकि वो ब्रांड है, वही ब्रांड वो है ना, ओरिजिनल है, और तू कॉपी कैट जो कभी भी उसके पैर की धूल तक के नहीं बन सकती। सांड से मुंह की तू और पतली तू भैंसा लगती है। अगर तू किसी और के वीडियो में आ जाती है ना, तो तेरे वीडियो में तो चल तू वो फिल्टर वगैरह लगा लेती है, लेकिन किसी और के वीडियो में तू भैंसा लगती है। तो तू जो वजन को लेके हाँ बोली है, उससे एक दिन पहले तेरी सपोर्टर ने बोली है हम चैलेंज करते हैं तुमको, एक महीने में टेन के जी लॉस करके दिखाओ, तो तुम वो किसके लिए कर रही हो? किसको मतलब करना तो तुमको है, और तुम ये सोचती हो कि ये सब मैं करवा के फिर वेट लॉस करूँगी ताकि पब्लिक को ये ना लगे कि मैं सबा की कॉपी कर रही हूँ। तो भाई हमें सब समझता है, तेरे ड्रामे, तेरे नाटक, ये सारा कुछ है ना हमको समझता है। वो तेरी जो सपोर्टर है, तेरी सौतन बनने के जो सपने देख रही है चुसलीमा, हाँ तो उसने ऐसा क्यों लिखी थी? उसने लिखी, दूसरे ही दिन तूने आके वजन को लेके इतनी सारी बातें की, और अब तू आगे जाके वेट लॉस करने के लिए, अल्लाह करे तू ही लॉस हो जाए, खैर वेट लॉस करने के लिए तू ड्रामे करेंगी जो तेरे से हो नहीं पाएगा, तू और बड़ी भैंसा बनेगी देखना। तो सबा को यार कितना कॉपी करेंगी, तेरा खुद का कुछ नहीं। इसके शूट के दौरान हाँ, ये अंदर मेकअप करवा रही है और किसी के लिए हाँ, रात के लिए तैयार हो रही है, और बच्चे बिलबिला रहे हैं, रो रहे हैं, दरवाजे पीट रहे हैं, और ये दुल्हन बनने में लगी हुई है। ये है इसकी असलियत। ये जो बच्चों के नाम पे भीख मांगती है ना, ये खुद बच्चों की कितनी केयर करती है वो दिखा दी इसने, और भी बहुत बार दिखाई थी और अभी भी दिखा दी।
खैर और भी कुछ बात है, मैं आगे वीडियो में करती हूँ। कस्टमर पे जाने के लिए रेडी हो रही है, अम्मा चाय नाश्ता बना बना के ला रही है, बच्चे रो रहे बिलबिला रहे, और ये हो रहा है इसका ब्राइडल शूट। लक लानत है सितारा, तुझसे ना हो पाएगा, कॉपी भी नहीं कर सकती तू, मत कर, रहने दे, दफा हो जा, मुंह काला कर तेरा भैंसड़ी। अच्छा, इसने अपने वीडियो में ये बोला कि मेरा मेकअप भी हो गया, मैंने तीस, पहले बोलती है पचास किलो का लहंगा पहना है, फिर बोलती है दस किलो का पहना है। अरे मोटी, तू कितना भी महंगा लहंगा पहन ले, लेकिन जिसके ऊपर सूट होता है उसी के ऊपर होता है। खैर तो जिनको खुश करने के लिए तूने हाँ सीना दिखा दिखा के लहंगा पहन पहन के नाच के दिखाई है ना, वो खुश हो गए होंगे। लेकिन जो लोगों ने हाँ, असली नज़रों से देखा है ना, वो लोगों ने जो तुमने पूछा ना कि मेरा मेकअप कैसा लग रहा है ज़रूर बताना, तो वो लोगों ने तो कल ही बता दिया था, इतना मजाक उड़ाया है तुम्हारे मेकअप का, बोले है कि लंगूर के हाथ में अंगूर, तुम एक नंबर की चू दिख रही थी, ऐसे बोल रहे थे लोग। बुरा लगा, ओ क्या कर सकते हैं ना, मगर कुछ लोग होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ सच्चाई बोलते हैं, अब वो थोड़ी कड़वी हो या मीठी हो, एक्सेप्ट तो करना पड़ता है। तो तुमने पूछा था, उसका रिप्लाई मैंने बता दिया, आप डूब के मर जाओ।
मम्मा आप कहाँ गई थी? तैयार हो? हम तो कल दोपहर गए शादी करके आई हैं।
तो सुना आप लोगों ने कितनी घटिया घटिया बातें सिखाती है। सिखाती क्या है, बस इन लोग जो माँ बाप देख करते हैं बच्चे वही देख देख के सीखते हैं। वो इतना सी दो बिल्लस का पूछ रहा है कि शादी आप आप करके आई है, हम तो कब से पैदा हो गए। मतलब इनके बच्चों को पता है कि बच्चे शादी के बाद पैदा होते हैं, लेकिन इनके बच्चों को ये भी पता है कि भले ही शादी के बाद, लेकिन इन लोग है ना अपनी बाप की औलादे नहीं है। खैर अब ये सब बातें बोलने वाली तो है नहीं, पब्लिक को तो वैसे ही पता है। खैर ये छिछोरी बातें आ, ये बताना कि जिन जिन को बुरी लगती है ना मेरी ये सब बातें जो लोग घटियापने करते हैं, तो मैं आप लोगों से पूछती हूँ, कमेंट में बताना कि आप लोगों के बच्चों को आप लोगों ने यही सिखाया है। अगर आप लोग इन सब घटिया बातों के ऊपर सितारा को सपोर्ट करते हैं तो ये बताओ कि आप लोगों के बच्चे ऐसी बातें करते हैं कि अब शादी हो गई है, हम तो पहले ही पैदा हो गए थे, ये वो। यार हद होती है, कितना छिछोरापना करवाएंगी अपने दो बिल्लस के बेटे से। और आके कह रही है ये गई थी होटल में, अब होटल में गई थी और फिर आके कह रही है कि मैं थोड़ी दूर पे गई थी, मुझे इतनी याद आई है बच्चों की, तो पूरी पूरी रात के लिए जब तू जाती थी अपने जीजा के साथ तब याद नहीं आती थी बच्चों की। अभी आके ड्रामा करके दिखा रही है कि मैं थोड़ी दूर के लिए, थोड़ी देर के लिए शूट पे गई थी तो मुझे बच्चों की बड़ी याद आई। तो ये सब ड्रामे नहीं कर बीबी जी, हमें पता है तुमको कितनी फिक्र है बच्चों की, कितनी याद आती है। जब पूरा पूरा हफ्ता तुम जीजा के साथ में सोने के लिए जाती रही हो, आ, शाम को छः सात बजे निकल जाती थी, दूसरे दिन दो तीन बजे दोपहर में आती थी, चार चार बजे तक के। और बच्चों को ना ही तो कोई भाई संभाल रहा था, ना ही तो अम्मा संभाल रही थी। और नैना और शाहरुख के हवाले छोड़ के तुम बेफिक्र हो के जीजा के साथ में हवस बुझाने के लिए जाती रही, तब याद नहीं आती थी बच्चों की, अभी ढोंग करके दिखा रही है लानती औरत। अच्छा ये भी मैं बता दूं, एजाज के साथ में भी ये जो बारह साल तक लग के ये यहाँ वहाँ मुँह मारते घूमी है ना, तभी भी tayyaba और मुस्तफ़ा थे, उनको छोड़ छोड़ के जाती थी, दो दो तीन तीन दिन के लिए गायब हो जाती थी, होटलों में रुकती थी जाके। फिर एजाज जब चला जाता था ना गांव, तब ये घर पे वापस आती थी। दिन रात एजाज के साथ रहती थी, तब याद नहीं आती थी इसको बच्चों की। अभी आई बड़ी ड्रामा करने वाली के बच्चों की याद आ रही थी, लानती औरत। अच्छा ये जो होटल में गई थी ना, तो ये आप लोगों को पता ही है, इंसान को जब अच्छी लोकेशन चाहिए रहती है तो लोग होटलों में नहीं जाते, लोग अच्छे अच्छे पार्क में जाते हैं और जैसे पहाड़ियाँ होती है ऐसी सब जगह पे जाते हैं, ना कि होटल में जाते हैं। अब आगे चल के कोई होटल का सीन आएगा तो इसको बोलने के लिए भी तो चाहिए ना कि भाई मैं तो शूट कराने गई थी, वीडियोस कैसे बन गई। और ये सब जो आ रहे हैं मतलब होटल के proof, ये सब लोग ड्रामे करके लेकर आ रहे हैं। मैं तो किसी के साथ में सर्विस देने नहीं गई थी, मैं तो शूट करने गई थी। तो कितना अच्छा लोकेशन था वो तो हमने देख लिया, तो क्यों गई थी वो भी पता चल गया। ये गई थी कस्टमर के लिए, कस्टमर की डिमांड होती है ना, वेस्टर्न पहन के आना है, इंडियन पहन के आना है या दुल्हन बन के आना है, वो हिसाब से ही लोग रेडी होके जाते हैं ना। तो सितारा को भी ऐसा ही कोई कस्टमर मिला था, वो हिसाब से वो रेडी होके होटल में गई, थोड़ा बहुत शूट कराई, उसके बाद में फिर अपना काम निपटाई और उसके बाद ये घर वापस आई है। तो ये जो ड्रामे रचा रही थी ना शूट वगैरह के, ये सब तो खाली दिखाने के लिए, जैसे कि मैंने अपनी वीडियो में बताया ना कि कोई को भी ना ब्लैक मतलब गलत काम करने के लिए एक वाइट धंधा आगे दिखाना पड़ता है। तो ये जो ब्राइडल शूट है ना, ये वाइट धंधा दिखा रही थी, पीछे से ये कॉल गर्ल का ही काम करने के लिए गई हुई थी, जो छुपाने के लिए इसने इतना बड़ा ड्रामा किया। अच्छा तो कल मुझे बेबो आंटी ने जो वीडियो डाला था उसके ऊपर कल मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि बेबो जो कह रही है वो सच है क्या। तो मैंने इसके ऊपर प्रॉपर वीडियो बना के डाली थी, लेकिन कुछ लोग लगता है न्यू जुड़े हैं हमसे या वो वीडियो उन लोगों ने नहीं देखी, इसके लिए शायद से वो वैसे कमेंट आ रहे थे। तो इसके बारे में आप ज़रूर रिप्लाई करना, ज़रूर अपने वीडियो में डिस्कस करना, ऐसा बोला गया। तो मैं सोची कि चलो ठीक है एक बार और डिस्कस कर देते। हालांकि tayyaba के साथ में जो भी बताया है ना बेबो आंटी ने, ये बात मैंने बहुत टाइम पहले बताई थी और proof के साथ बताई थी, और वो वीडियो मेरे चैनल पे पड़ी है, जिसने नहीं देखा है जाके ज़रूर देखना। और पॉसिबल हो पाया तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप वहाँ से भी देख सकते हो।
तो जो बेबो ने बताया है यही बातें मैंने पहले ही बता चुकी हूँ और ये बात सच है कि वकार ने हरकत की है और ज़रूर की है और बिल्कुल की है, क्योंकि जब ये हरकत हुई थी ना तभी हमें पता चल गया था। और उसको है ना इसके भाई ने फारूक बेवड़े ने भी उसको बहुत मारा था वकार को जब उसने ये हरकत की थी। और उसके बाद में फिर इनके आपस में बहुत ज़्यादा कलेश चले, जिनके मतलब आप लोगों को अगर याद होगा तो जो इसका जेठ है, कोई भी जेठ को कभी भी आप लोगों ने इसके घर पे देखा है नहीं ना, लेकिन बीच में दो तीन दिन इसका जेठ इसके घर पे दिखाई दिया, फिर अचानक से गायब हो गया। तो वो सारा मामला सुलटाने के लिए आया था, शांत करने के लिए आया था कि क्या हो गया, इज्जत ही तो चली गई ना, कोई बात नहीं, इज्जत तो आने जाने वाली चीज़ें है, तो दफ़ा करो उस बात को, आपस के जो झगड़े हैं उसको छोड़ दो। अब ये जो tayyaba जो हरकतें कर रही है ना मेकअप करने के और अपनी माँ को पूरी पूरी कॉपी करने की कोशिश कर रही है, तो बस भाई जो चीज़ का डर था वही हुआ। हम नहीं चाहते थे कि इसके बच्चे इसके ऊपर जाए, लेकिन अब जो tayyaba के साथ में हुआ है लोग खुद भी चुप हो गए। tayyaba को भी इस चीज़ के लिए राज़ी कर ली होगी ना कि हाँ ये चीज़ें होती रहती है, क्योंकि इन लोगों के पास में होती रहती है ना, इन लोगों के लिए आम बात है। तो tayyaba को भी समझा दिया होगा, सिखा दिया होगा कि ये सब आम बात है। तो बस भाई अब tayyaba बनेगी दूसरी sitara yasin कॉलगर्ल, जो हम नहीं चाहते थे कि वो बने। हम चाहते थे इसके बच्चे है ना इंसान के बच्चे बने, लेकिन ये खुद चाहती है कि इसके बच्चे कॉलगर्ल बने, गंदे काम करे, घटिया काम करे। इन लोगों का मोटिव सिर्फ और सिर्फ पैसे आना है, इज्जत, बच्चे, बेटियां, ये सब चीज़ों से इनको कोई लेना देना नहीं है। और ये चीज़ें मैं नहीं कह रही, ये चीज़ें सच में हो रही है। अगर इसको इतना रहता ना कि मेरी बेटी मेरे जैसी ना बने, अगर इसकी सोच ये रहती तो ये ज़रूर उसको इंसाफ दिलवाती और वकार को सज़ा भी दिलवाती। और जैसे ये लोगों के लिए खड्डा खोदती है तो आके कैमरे पे बताती है, उस तरह से वो उसको इंसाफ दिला सकती थी। कैमरे पे बताने का मतलब ये तो नहीं हो जाता बेटी कोई बदनाम कर रही है, ये नहीं होता, बल्कि ये होता कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को देखते सुनते और वकार को सज़ा ज़्यादा से ज़्यादा मिलती। लेकिन इन लोगों के लिए ये सब आम बातें हैं, इज्जत लूट जाना, कोई किसी की इज्जत पे हाथ डाल दे, कोई किसी की इज्जत लूट ले, ये सब लोगों के लिए आम बातें हैं। ये सब बातें लोगों के लिए इस तरह की है जैसे हमारे लिए शादीशुदा होने के बाद में ये बातें आम होती है ना अपने हस्बैंड के साथ। इन लोगों के लिए हर किसी के साथ में सो जाना आम बात है। तो उसी तरह से इसने tayyaba को भी सिखा दी है कि ये आम बातें है बेटा, इसको एक्सेप्ट करो और हर किसी के साथ में मुंह काला कर लेने का और इस बात को ज़्यादा दिल पे नहीं लेने का। तो जो भी बेबो ने कहा है ना वो सारी बातें सच है और इसके लिए वीडियो मैंने बहुत पहले बना भी चुकी थी और वो वीडियो आप लोग ज़रूर देखना। और अभी आप लोग कहोगे कि बताओ हुआ क्या है, खुल के बताओ, तो यार थोड़ा सी तो अंडरस्टैंड करो ना। कहते हैं ना समझदार को इशारा ही काफ़ी है। तो वो बंदे को क्यों मारा गया, वो बंदा अब क्यों नहीं आता इनके घर पे, उसने अपना चैनल क्यों बंद कर दिया, ये सारी बातें देखो और आप लोगों को समझ आ जाएगा कि वकार ने क्या किया है। जो सितारा ने अपने जीजा के साथ में करती रही है ना, वो वकार ने tayyaba के साथ में किया है। बस इससे ज़्यादा तो वो बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, बातें क्लियर हो गई है यहाँ पे। और अगर वकार ने ये सब किया भी है तो बढ़ावा कौन दिया है, सितारा ने खुद दी है। सितारा ने वकार को, tayyaba को एक रूम में बहुत बार अकेले बंद किया हुआ है, तो बढ़ावा कैसे मिला वकार को? खुद सितारा ने उसको बक-, बढ़ावा दिए। और मुझे ऐसा लगता है सितारा ने ये सब जानबूझ के किए ताकि tayyaba को ये सब चीज़ों की आदत पड़ सके, यही लगता है। वरना कोई भी माँ कोई गैर आदमी के साथ में अपनी बेटी को एक रूम में बंद नहीं करेंगी पढ़ाई के बहाने से, ठीक है। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।